Accounts And Audit. Accounts में दोस्तों सबसे पहले हमारे पास आएगा बुक्स ऑफ Accounts. हर कंपनी के ऊपर मैंडेटरी है, ओपीसी हो, स्मॉल हो, चैरिटेबल हो, कैसी भी हो, बड़ी पे तो है ही, छोटी पर भी है। ऑन एवरी कंपनी ये Accounts एक्रूअल बेसिस पर बनेंगे, कैश बेसिस का कोई सिस्टम अलाउड नहीं है। Accounts हमेशा डबल एंट्री पर बनेंगे, कोई सिंगल एंट्री या इनकम्प्लीट रिकॉर्ड का हमारे यहाँ कोई चांस नहीं है, right. Double entry system of book keeping. ये Accounts रखे कहां जाएंगे? बट ऑब्वियसली रजिस्टर्ड ऑफिस पे रखे जाएंगे। रजिस्टर्ड ऑफिस से आप दूसरी जगह शिफ्ट भी कर सकते हो, लेकिन फिलहाल पहला पॉइंट हमने देखा कि रजिस्टर्ड ऑफिस पे रखे जाएंगे। ये फाइनेंशियल ईयर के मुताबिक बनाए जाएंगे, ये जनवरी से दिसंबर नहीं बनाए जा सकते, ये दिवाली से दिवाली नहीं बनाए जा सकते, ये पोंगल से पोंगल नहीं बनाए जा सकते। It has to be from April to March, right? No other system is allowed. हाँ, शिफ्ट अगर आपको करना हो, जैसा कि आपने अभी डिस्कस करा कि वैसे तो हमें अपने books of Accounts always registered office में ही रखने हैं, but you can shift it. अगर शिफ्ट करना होगा तो आरओसी को 7 दिन में बताना होगा। ब्रांच अपने Accounts खुद मेंटेन करेगी, ऐसा कुछ भी नहीं होता। कंपनी लॉ में डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट ब्रांच वाला सिस्टम कुछ नहीं है। Every branch will maintain its own Accounts, whether Indian branch और फॉरेन ब्रांच। हाँ, समरी Accounts एक प्रेस्क्राइब्ड फॉर्मेट में अपनी फ्रीक्वेंसी के हिसाब से वो रजिस्टर्ड ऑफिस को पीरियोडिकली भेजेगी। Accounts जो कंपनियां बनाएंगी वो फिजिकल भी हो सकता है और इलेक्ट्रॉनिक भी हो सकता है, दोनों प्रकार के Accounts अलाउड हैं। यदि आप अपने Accounts इलेक्ट्रॉनिक बनाते हैं तो ऑडिट ट्रेल कंपलसरी है। क्या होती है ऑडिट ट्रेल? कि हमारे Accounts में क्रिएशन से लेकर फाइनलाइजेशन तक कितनी बार और क्या-क्या चेंज करा गया, उसका एक एडिट लॉग तैयार होता है। Audit trail compulsory for electronic Accounts. पहले ये 2022 से लॉन्च हो रहा था, अब 1 अप्रैल 2023 से ये लॉन्च हुआ है। Can be inspected by director only. Books of Accounts का इंस्पेक्शन याद रखेंगे हम लोग, डायरेक्टर के द्वारा हो सकता है, तो केवल डायरेक्टर के द्वारा ही हो सकता है। कल को डायरेक्टर कहने लगे कि भाई मेरे को तो नॉलेज है नहीं, मैं तो साइंस का बंदा हूं, मैं तो आर्ट्स का बंदा हूं, मेरे को तो कॉमर्स पता नहीं, बैलेंस शीट चेक कैसे करते हैं। भाई तू नहीं चेक कर सकता, कोई बात नहीं, सीख ले। ऐसा नहीं हो सकता कि आप अपनी जगह किसी और को भेज दें कि भाई मैं डायरेक्टर हूं, मैं तो चेक कर नहीं पा रहा, तो मैं अपनी जगह अपने प्रतिनिधि को भेज रहा हूं, ये नहीं होगा। और बड़ी बात, इंस्पेक्शन केवल बिजनेस आवर्स में होगा और इंस्पेक्शन ब्रांचेस का भी अलाउड है, लेकिन फॉरेन ब्रांच का नहीं हो सकता। ठीक है, आठ साल तक बुक्स ऑफ अकाउंट संभाल कर रखने हैं, लेकिन अगर कंपनी अंडर इन्वेस्टिगेशन है तो जब तक इन्वेस्टिगेशन चलेगा वो आठ साल भी एक्सटेंड हो जाएंगे, तब तक लंबा समय तक चलता रहेगा। अगर अकाउंट्स मेंटेन नहीं करे गए तो किन किन लोगों के खिलाफ बिल फटेगा? Managing director, whole time director finance वाली कैटेगरी में, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर और अन्य कोई भी अधिकारी जिसको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने ऑथोराइज करा हो। जैसे कंपनीज में आजकल सीएओ भी होते हैं, चीफ अकाउंट्स ऑफिसर भी कंपनियों में पाए जाते हैं। ऊपर आपने देखा था कि अकाउंट्स आपकी चॉइस है, आप फिजिकल भी बना सकते हैं, आप इलेक्ट्रॉनिक भी बना सकते हैं। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक अकाउंट्स बनाते हैं तो इन बातों का ख्याल आपको रखना होगा। आपके जो अकाउंट्स हैं वो भारत से एक्सेसिबल हो, भले ही वो विदेश में बनाए जाएं। ऑडिट ट्रेल सॉफ्टवेयर हमेशा इनेबल रहना चाहिए उनके अंदर। जिस फॉर्मेट में अकाउंट्स क्रिएट करे गए उसी फॉर्मेट में वो एक्सेसिबल होने चाहिए हमेशा बाद में भी। ओरिजिनल फॉर्मेट ब्रांच रिकॉर्ड का मेंटेन रहेगा। ऐसा नहीं होगा कि ब्रांच ने अपनी समरी हेड ऑफिस को भेजी और हेड ऑफिस ने अपने फॉर्मेट में उसे मर्ज कर दिया। जो ओरिजिनल रिकॉर्ड क्रिएशन है वो सेव रहना चाहिए। लेजिबल डिस्प्ले को वो नजर आए, स्टोरेज रिट्रीवल और प्रिंटिंग हो सके। बैकअप सर्वर भारत में होना चाहिए। पता चला आप बोलो साहब सर्वर क्रैश हो गया, अकाउंट्स उड़ गए और वो तो नीदरलैंड्स की कोई कंपनी हमारे अकाउंट्स मेंटेन करती थी, हमें तो कुछ पता नहीं। डेली बैकअप लिया जाएगा। और अगर आप अपने अकाउंट्स की आउटसोर्सिंग कर चुके हैं, कोई आउटसोर्सिंग वेंडर आपने हायर किया हुआ है अपने अकाउंट्स मेंटेन रखने के लिए, तो उसकी जानकारी आपको बतानी पड़ेगी आरओसी को कि आपके अकाउंट्स कोई और संभालता है। जैसे अभी आपने जो प्रोविजन पढ़े वो सेक्शन 129, 128 था, आप जानते हैं। अब फाइनेंशियल स्टेटमेंट के बारे में हम पढ़ेंगे। P and L balance sheet जो 129 में है, सेक्शन वैसे कोई खास दिक्कत नहीं है, नहीं भी याद रहा आपको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। शेड्यूल 3 के मुताबिक बनाई जाएगी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, राइट। ये बैलेंस शीट शेयर होल्डर्स को एनुअल जनरल मीटिंग में उपस-, प्र-, प्रस्तुत की जाएगी। और अगर आपकी कंपनी होल्डिंग है तो सब्सिडरी के साथ आपका कंसोलिडेशन कंपलसरी है। यदि आपने अकाउंट्स में, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का पालन नहीं करा तो आपको बताना होगा और विद रीजन बताना होगा कि कौन सा एएस फॉलो नहीं करा, क्यों फॉलो नहीं करा, और हां उसका इंपैक्ट भी बताना पड़ेगा कि उसको फॉलो करते तो प्रॉफिट पोजीशन ये थी, उसको फॉलो नहीं करा तो प्रॉफिट पोजीशन ये है। सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो एग्जेम्पशन दे सकती है। पीरियोडिकल फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होते हैं? पीरियोडिकल मतलब फाइनेंशियल ईयर के अलावा किसी और पीरियड के बैलेंस शीट बनाना, किसी और पीरियड का P and L balance sheet बनाकर तैयार करना। क्या ये संभव है? हाँ, क्यों नहीं संभव है। जब भी केंद्र सरकार ऑर्डर करेगी, हम 3 महीने का क्या, हम 3 दिन का बैलेंस शीट बना दें, 3 दिन का पी एंड एल बना दें, अपने को क्या फर्क पड़ता है। अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में तो हर पल बैलेंस शीट तैयारी रहती है।
अगला है दोस्तों रीओपनिंग ऑफ अकाउंट। एक बार हम अपनी बैलेंस शीट क्लोज कर चुके, एक बार हम अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स पर ताला लगा चुके, एक बार हम अपना क्लोजर ऑफ फाइनेंशियल ईयर कर चुके, तो क्या उसके बाद भी बैलेंस शीट ओपन हो सकती है? क्या उसके बाद भी बही खाता रीओपन हो सकता है? जी हाँ दोस्तों, आप टाइटल पढ़िए, वहां लिखा है reopening of account on court और ट्रिब्यूनल ऑर्डर। जब माननीय न्यायालय कह रहा है, जब माननीय अदालत कह रही है, तो हम और आप कौन होते हैं मना करने वाले? पिछले आठ फाइनेंशियल ईयर के अकाउंट्स रीओपन हो सकते हैं, लेकिन इसकी एप्लीकेशन कौन देगा? या तो central government, income tax authorities, SEBI, कोई और रेगुलेटर या कोई और authority, it can be GST department as well. भाई अदालत के कान में जाकर कोई बात को फूकेगा तभी तो, अदालत कोई बाजार में भटक भटक कर देख थोड़ी रही है कहां क्या चल रहा है, वो तो उसके पास पिटिशन जाएगी, जज साहब गलत हुआ है इस कंपनी में, अकाउंट्स रीओपन करवाओ, तो करवा लेंगे, उसमें क्या है। हाँ जी, अगर कंपनी अंडर इन्वेस्टिगेशन है तो फिर ये आठ साल का लंबा समय आगे खिंच सकता है। वॉलंटरी रिवीजन क्या होता है? अरे भाई, जब अदालत के कहने पर हम बैलेंस शीट रीओपन कर लेते हैं तो हम लोग कह रहे हैं भाई हमको भी गलती दिख गई अपनी, हम भी चाहते हैं अपनी बैलेंस शीट रिवाइज करना। सरकार पूछ रही क्यों करना है? अरे हमें करना है, हमारा दिल कर रहा है, कोई कारण है? तो देखो ऐसा है कि सरकार ने जैसे, अदालत ने जैसे तुमको आदेश दिया अकाउंट्स रिवाइज करने के लिए, तुम अपनी मर्जी से भी कर सकते हो, लेकिन तुम्हारी अकेले की मर्जी से काम नहीं चलेगा, नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल का अप्रूवल तुम्हें लाना पड़ेगा। देखो पिछले तीन फाइनेंशियल ईयर तक का रिवीजन कर सकते हो तुम, अथॉरिटी से एनओसी लाना पड़ेगा, एनसीएलटी से अप्रूवल लाना पड़ेगा। और हाँ, ऐसा नहीं है साल में कई बार रीओपन करके बैठ जाओ, एक फाइनेंशियल ईयर में एक ही बार रीओपनिंग होगी। और रिवीजन के रीजंस बताने पड़ेंगे आपको बोर्ड रिपोर्ट में कि आपको रिवीजन क्यों करना है। NFRA, national financial reporting authority, ये हमारे देश में फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की बिग बॉस बनकर पैदा हुई है। हमारे देश में नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी की जिम्मेदारी है कि जो अकाउंटिंग और अदर प्रोफेशनल्स हमारे देश में काम करते हैं वो अपनी जिम्मेदारियों को समझें और मर्यादा में रहते हुए काम करें, और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और ऑडिटिंग स्टैंडर्ड को फॉलो करने वाले प्रोफेशनल्स अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज अच्छे तरीके से फुलफिल करें। उनको रेगुलेट करने के लिए, उनको मॉनिटर करने के लिए, उनकी परफॉर्मेंस इंश्योर करने के लिए इसको बनाया गया है। इसमें एक चेयरपर्सन होते हैं, पंद्रह मेंबर होते हैं, और उन पंद्रह में से कम से कम एक मेंबर फुल टाइम होना मैंडेटरी है। तीन बड़े काम हैं इनके। पहला, सेंट्रल गवर्नमेंट को अकाउंटिंग और ऑडिटिंग स्टैंडर्ड रिकमेंड करना। दूसरा काम है मॉनिटर करना, कंप्लायंस मॉनिटर करना कि अकाउंटिंग और ऑडिटिंग स्टैंडर्ड फॉलो हो भी रहे हैं कि नहीं हो रहे। और तीसरी बड़ी बात देखिए, प्रोफेशनल्स जो अकाउंट और ऑडिट में इन्वॉल्व हैं उनकी क्वालिटी ऑफ सर्विस को ओवरसी करना, उनको मॉनिटर करना, राइट। इसके पास सिविल कोर्ट की सभी पावर्स है, it has all powers of civil court.
क्या होगा? अगले तीन साल में एडजस्ट कर लेना, कोई बात नहीं, इस साल ज्यादा अगले साल कम, set off. Excess spending can be set off in future for next three years. पहले सेट ऑफ नहीं होता था। हाँ, सीएसआर का खर्चा करते समय थोड़े से एडमिनिस्ट्रेटिव खर्चे भी होंगे। भाई मान लो हमने गंगा की सफाई के लिए कोई आयोजन करा और हमारी टीम में से पचास लोग गंगा की सफाई में गए, तो उनका आने जाने का कन्वेंस का भी तो खर्चा हुआ। ये सीएसआर नहीं है। सीएसआर को करने के लिए खर्चा हो रहा है एडमिनिस्ट्रेशन पर, ये पांच परसेंट से ज्यादा नहीं हो सकता। सीएसआर पर अगर तुम पचास करोड़ खर्च कर रहे हो तो पचास करोड़ का पांच परसेंट से ज्यादा सीएसआर के एडमिनिस्ट्रेशन पे खर्चा नहीं होना चाहिए। सीएसआर का खर्चा करना कहां पर है? शेड्यूल सेवन के लिखी हुई चीजों पर। शेड्यूल सेवन में एक लिस्ट है कि यहां खर्चा कर दो, यहां कर दो, यहां कर दो, यहां कर दो, यहां कर दो, बस वहीं करना है, कहीं और नहीं करना। CSR ongoing project period three years, मतलब मान लो आप किसी ऐसे प्रोजेक्ट में पैसा लगाते हो जैसे कोई अस्पताल बन रहा हो, तो पूरा तो पूरा अस्पताल यार इस साल में बन के तैयार होना नहीं, उसमें एक दो साल लगेगा। तो तुम अगर किसी ऐसे प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहते हो जो अभी रनिंग है तो भी कोई बात नहीं, फिर जरूरी नहीं कि उस पैसे को पूरा खर्च करो, तुमने पैसे अलग निकाल के रख देने हैं, तीन साल में उस अस्पताल में लगा देने हैं। अनस्पेंट सीएसआर अगर दो परसेंट से ज्यादा करा था तो आगे एडजस्ट कर लिया, अगर दो परसेंट से कम खर्चा करा तो खर्चा हो ही नहीं पाया। हम तो ढूंढ रहे हैं कहां चैरिटी करें, हम तो ढूंढ रहे हैं कहां सीएसआर करें, बताओ कोई मिल ही नहीं रहा, तो क्या होगा? तीन साल के बाद वो थर्टी डेज में, तो मतलब तीन साल हो गए, अनस्पेंट पैसा अब भी रह गया, अस्पताल में जो देना था दे दिया, फिर भी बच गया, तो उसको अलग जगह कर देंगे। Unspent shall be transferred within six months. ये दो लाइनें कैसी हैं ध्यान से समझना। अगर आपका प्रोजेक्ट ऑनगोइंग है तो पहले तीन साल इंतजार करना है, अस्पताल में पैसे खर्च होंगे होंगे होंगे, हो तीन साल पूरे हो गए नहीं खर्चा हुआ तो अगले तीस दिनों में कहीं और ठिकाने लगा देंगे। लेकिन अगर अदर्स की बात है, मतलब हमने हमारा प्रोजेक्ट कोई ऑनगोइंग नहीं है, हम कोई अस्पताल नहीं बनवा रहे, हम कोई स्कूल नहीं बनवा रहे, हमने तो बस कहीं डोनेशन देनी थी, भूल गए या नहीं दे पाए, देरी हो गई, तो भाई फाइनेंशियल ईयर खत्म होने के छह महीने के अंदर अंदर किसी और को ट्रांसफर कर दो। शेड्यूल सेवन में कई सारे फंड के नाम है, prime minister national relief fund, prime minister cares fund, clean Ganga fund, Swachh Bharat Kosh, पता नहीं क्या क्या है, वहां दान दे दो। One off event is not CSR. वो आपने कोई इवेंट करा दिया, मैराथन करा दिया आपने, लोग दौड़ रहे हैं कैंसर अवेयरनेस के लिए, अरे दौड़ने से कौन सी कैंसर अवेयरनेस हो रही है? सरकार करिए, ये सीएसआर नहीं है, ये विज्ञापन होता है। प्रेफरेंस टू लोकल एरिया, आपने खर्चा करना है अपने आस पड़ोस में सबसे पहले, जहां पर आप हैं वहां के वातावरण की जिम्मेदारी पहले है आपकी। Spending outside India is not CSR. Bharat के बाहर खर्चा करोगे पुण्य मिल सकता है, सीएसआर में काउंट नहीं होगा वो। Earning outside India is not considered in checking turnover for CSR, वो भी बात सही है। जब विदेशों में करा गया खर्चा सीएसआर नहीं माना जाता तो विदेशों से कमाए हुए पैसे को भी टर्नओवर में ऐड नहीं करा जाता। CSR can be implemented by itself. CSR का जो काम करना है या तो आप खुद कर लीजिए या किसी दूसरी कंपनी के साथ कोलैबोरेशन कर लीजिए, या किसी एग्जिस्टिंग एनजीओ को दान दे दीजिए, लेकिन वो एनजीओ तीन साल पुराना होना चाहिए। जो जो कंपनियां सीएसआर पे खर्चा करेंगी उनको सीएसआर वन फॉर्म भरना मैंडेटरी है, उनको रजिस्ट्रेशन करवाना मैंडेटरी है एमसीए की वेबसाइट पर। जब आप ये सीएसआर वन फॉर्म जमा कर देंगे तो आपको सीएसआर रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा, जिससे हमेशा आप लॉगिन करेंगे एमसीए की पोर्टल पे। सीएसआर की रिपोर्ट बोर्ड रिपोर्ट के अंदर रखी जाएगी। अगर आपका सीएसआर पे खर्चा दस करोड़ है पिछले तीन साल में, दस करोड़ है पिछले तीन साल में, और या फिर आपका एक करोड़ से ज्यादा का प्रोजेक्ट का खर्चा है जो कि एक साल पुराना है, तो आपको इंपैक्ट असेसमेंट कराना है। बहुत ध्यान से समझिएगा ये क्या लिखा है। जिन कंपनियों ने बड़े खर्चे करे हैं, पिछले तीन साल में दस करोड़ खर्च कर दिया आपने सीएसआर पे, तो भाई उसका असर क्या पड़ा समाज पे? तुम तो कह रहे हो मैंने पैसे उड़ा दिए, गंगा साफ कर दी, साफ हुई? आप कह रहे हो कि मैंने प्रदूषण खत्म कर दिया, हुआ? कितना हुआ? इसकी रिपोर्ट यहां पर होनी जरूरी है। और अब ये रिपोर्टिंग करने में खर्चा आएगा, इंपैक्ट कैलकुलेट करने में खर्चा आएगा, कितना प्रदूषण वाकई में हमने कम किया, इसमें भी तो पैसे लगेंगे, दो परसेंट से ज्यादा नहीं लगेंगे। Expense in impact assessment shall be maximum two percent of CSR expense और fifty lakh whichever is higher, इससे ज्यादा पैसे खर्च नहीं करने हैं। अब आ गया इंटरनल ऑडिट। वैसे देखने से लगता है कि इंटरनल ऑडिट वॉलंटरी है, हम इसलिए कराते हैं ताकि मेन ऑडिटर के सामने हमें शर्मिंदा ना होना पड़े। स्टैट्यूटरी ऑडिटर आता है तो फिर वो रिपोर्टों में लिखता है हमारी कंपनी के शेयर के भाव गिर जाते हैं। इससे पहले के स्टैट्यूटरी ऑडिटर हमारी कंपनी में आए, हम इंटरनल ऑडिट करा लेते हैं। तो वैसे तो इंटरनल ऑडिट हर जगह मैंडेटरी नहीं होता, लेकिन नीचे दी गई कंपनियों में इंटरनल ऑडिट मैंडेटरी है। कहां कहां पर मैंडेटरी है? सात जगह। ये देखो, सात जगह। इन सात में से दो प्राइवेट कंपनियां हैं, चार पब्लिक कंपनियां हैं, और एक तो वो जिसके साथ हमेशा सौतेला व्यवहार होता है, हर जगह जो कवर होती है, वो है लिस्टेड कंपनी। तो लिस्टेड कंपनी, दूसरा पब्लिक कंपनी जिसकी पेड अप कैपिटल पचास करोड़ या उससे ज्यादा हो, पब्लिक कंपनी जिसका टर्नओवर दो सौ करोड़ या उससे ज्यादा हो, पब्लिक कंपनी जिसकी आउटस्टैंडिंग सौ करोड़ या उससे ज्यादा हो, पब्लिक कंपनी जिसका डिपॉजिट पच्चीस करोड़ या उससे ज्यादा हो, प्राइवेट कंपनी जिसका टर्नओवर दो सौ करोड़ या उससे ज्यादा हो, प्राइवेट कंपनी जिसकी आउटस्टैंडिंग सौ करोड़ या उससे ज्यादा हो, इस कंपनी को इंटरनल ऑडिट करवाना मैंडेटरी है। कौन करेगा? कोई भी कर सकता है। प्रेफरेंस दी जाती है चार्टर्ड अकाउंटेंट को और कॉस्ट अकाउंटेंट को। यह है फर्स्ट ऑडिटर।
फर्स्ट ऑडिटर मैंडेटरी वाला। अब जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो ऑडिट के प्रोविजंस हैं। हमने Accounts के प्रोविजन पूरे कर लिए हैं, यहां से आगे के जो प्रोविजंस हैं वो मैंडेटरी फॉर एवरीवन है। कंपनी ऑडिट हर कंपनी में होता है, छोटी बड़ी देसी विदेशी अपनी पराई पब्लिक प्राइवेट व्हाटएवर, हर कंपनी में ऑडिट मैंडेटरी है। तो ये उसकी बात चल रही। पहली बात पढ़ते हैं फर्स्ट ऑडिटर। हमारी कंपनी में इनकॉर्पोरेशन के 30 दिनों के अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर अपॉइंट करेंगे फर्स्ट ऑडिटर। अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर नहीं कर पाए तो ये काम शेयर होल्डर्स करेंगे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग में अगले 90 दिनों में। इसका मतलब यह हुआ कि 30 प्लस 90, 120 दिनों के अंदर फर्स्ट ऑडिटर हमारी कंपनी के अंदर आ ही जाएगा। Remains in office up to the conclusion of first AGM. पहली एजीएम की समाप्ति तक फर्स्ट ऑडिटर कुर्सी पे बैठा रहता है। फर्स्ट एजीएम की समाप्ति तक फर्स्ट ऑडिटर हमारी कुर्सी पे बैठा रहता है। जब भी हम ऑडिटर को अपॉइंट करते हैं तो उससे चार चीजों पे साइन कराते हैं। हम कहते हैं ऑडिटर साहब पहले इस पे साइन करो तभी आपको इन करेंगे। तो ऑडिटर सेल्फ डिक्लेरेशन चार चीजों की साइन करता है। पहला कि वो एलिजिबल है, दूसरा कि उसका टर्म स्पेसिफाइड है, मतलब 5 साल के लिए अपॉइंट होता है कि 1 साल के लिए अपॉइंट हो रहा है, वो विद इन the law appoint हो रहा है, विद इन द लिमिट्स हो रहा है। आप आगे पढ़ेंगे कि एक ऑडिटर को 20 ऑडिट अलाउड होते हैं तो वो उसके अंदर ही अपॉइंट हो रहा है। Pending proceedings are correctly disclosed, और वो ये लिख के देगा कि मेरे खिलाफ जितने भी कार्रवाई चल रही है मैं लिखकर आपको देता हूं कि ये सत्य है। हम ऑडिटर के पीछे इन्वेस्टिगेशन नहीं बिठाएंगे कि वो सीए है कि नहीं है, उनने डिग्री ले रखी है कि नहीं, पागल दिवालिया विदेशी शत्रु तो नहीं है। हम क्या चेक करेंगे, हम तो उससे ये साइन करा लेंगे। हम कहेंगे ऑडिटर साहब ने बोला है कि वो क्वालिफाइड है तो हमने तो मान लिया कि वो क्वालिफाइड है। अब अगर कंपनी के 51% शेयर सरकार के पास हो, अब अगर हमारी कंपनी सरकारी हो तो सरकारी कंपनी में क्या रूल है वो यहां पर हम देखने आए हैं। सरकारी कंपनियों में भी फर्स्ट ऑडिटर मैंडेटरी है। सरकारी कंपनियों में फर्स्ट ऑडिटर अपॉइंट कैसे होगा? सीएजी के द्वारा इनकॉर्पोरेशन के 60 दिनों के अंदर। अगर वो नहीं कर पाए तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा अगले 30 दिनों के अंदर। अगर वो भी नहीं कर पाए तो शेयर होल्डर्स करेंगे at extra ordinary general meeting अगले 60 दिनों के अंदर। तो अगर आप नोटिस करें तो यहां पर टोटल दिन 150 मिल रहे हैं और गैर सरकारी कंपनी जो नॉर्मल कंपनी है उसमें 120 दिन मिल रहे थे। स्टैंडर्ड टेन्योर क्या है ऑडिटर का? स्टैंडर्ड टेन्योर 5 साल। 5 साल के लिए ऑडिटर अपॉइंट होता है। अपॉइंटेड जैसे पहली एजीएम में हुआ तो रिटायर छठी एजीएम में हो जाता है। फिर छठी में जो आएगा वो 11वीं में रिटायर हो जाएगा, 11वीं में जो आएगा वो 16वीं में रिटायर होगा, 16वीं में जो आएगा वो 21वीं में रिटायर होगा, एंड सो ऑन।
अगला टॉपिक है सब्सिक्वेंट ऑडिटर। सब्सिक्वेंट ऑडिटर मतलब भाई सरकारी कंपनी में फर्स्ट ऑडिटर तो आ गया, उसने अपनी एजीएम तक, पहली एजीएम तक वो बैठा रहा, फिर वो चला गया, तो अब हर साल ऑडिटर चाहिए। सरकारी कंपनी में एक साल के लिए अपॉइंट होता है, सरकारी कंपनी में पांच साल के लिए अपॉइंट नहीं होता। 180 days from commencement of financial year, financial year शुरू होने के 180 दिन के अंदर उसका अपॉइंटमेंट हो जाता है और अगली एजीएम में वो निकाल दिया जाता है। ये क्या होता है? रोटेशन। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको पता है। अगर आपने ऑडिटर के रूप में इंडिविजुअल चार्टर्ड अकाउंटेंट को अपॉइंट करा है तो पांच साल के लिए अगर आपने रखा है तो बस उसके बाद पांच साल के लिए आपने उसे हटाना पड़ेगा, पांच साल का वनवास रखना पड़ेगा। और अगर आपने पार्टनरशिप फर्म रखी है ऑडिटर के रूप में तो पांच पांच साल के लिए दो बार आप लगातार अपॉइंट कर सकते हैं बिना ब्रेक के। दो बार अपॉइंट हो गया, पांच प्लस पांच प्लस, अब पांच साल का ब्रेक मैंडेटरी है, पांच माइनस। लेकिन <coughs> ये जो ब्रेक वाला चक्कर है ये हर कंपनी में नहीं है। जो छोटी मोटी कंपनी आए वो कहां ब्रेक फ्रेक करेंगी, वो तो सेम सीए से जिंदगी भर ऑडिट करा लें, कोई फर्क नहीं पड़ता। जो ये वाली कंपनियां हैं, इन वाली कंपनियों के ऊपर रूल है कि पांच साल रखने के बाद पांच साल ब्रेक करना मैंडेटरी है। कौन कौन सी कंपनियां? लिस्टेड कंपनी, ऐसी पब्लिक कंपनी जिसकी पेड अप शेयर कैपिटल दस करोड़ या उससे ज्यादा है, ऐसी प्राइवेट कंपनी जिसकी पेड अप शेयर कैपिटल पचास करोड़ या उससे ज्यादा है, ऐसी कंपनी चाहे पब्लिक हो या प्राइवेट जिसकी बोरोइंग और पब्लिक डिपॉजिट पचास करोड़ या उससे ज्यादा है। ओपीसी और स्मॉल में कोई फर्क नहीं पड़ता। कैजुअल वैकेंसी क्या होती है? हमने ऑडिटर को रखा ये सोच करके पांच साल रहेगा हमारे साथ, पांच साल से पहले कट लिया वो तो हमारे सारे सपने टूट गए, कुर्सी खाली हो गई, तो क्या करें, हमें तो ऑडिटर चाहिए, किसी और को देखेंगे। ये देखो, to be filled by board of director in thirty days, कुर्सी खाली होने के तीस दिनों के अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर किसी और को अपॉइंट कर देंगे, लेकिन उसका अपॉइंटमेंट फाइनल नहीं होगा अगर वो इस्तीफे की वजह से रिटायर हुआ है तो, मतलब कुर्सी खाली हुई है। अगर इस्तीफे की वजह से कुर्सी खाली हुई है तो शेयर होल्डर के द्वारा अप्रूवल होना मैंडेटरी है। जो ऑडिटर आप बीच में अपॉइंट करते हो खाली कुर्सी भरने के लिए जबरदस्ती अपॉइंट करते हो, वो पांच साल नहीं रहता, बस अगली एजीएम में रिटायर हो जाएगा वो। ये बहुत बड़ी भूल करते हैं बच्चे। जैसे पांच साल के लिए ऑडिटर आपने रखा, दो साल बाद ऑडिटर मर गया, तो अब जो नया आप रख रहे हो वो बचे हुए तीन साल करेगा, ऐसा गलत है सोचना। बचे हुए तीन साल नहीं करेगा वो, बस अगली एजीएम तक रहेगा, अगली एजीएम में फिर नया आदमी रखेंगे, उसके फ्रेश पांच साल चालू होंगे। अगला टॉपिक है डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ बीइंग ऑडिटर। इन चेहरों को ऑडिटर की सीट पे नहीं बिठाना है, इन लोगों को ऑडिटर की कुर्सी पर नहीं बिठाना है। पहला, कंपनी का ऑफिसर, कंपनी का एम्प्लॉय, कंपनी के ऑफिसर या एम्प्लॉय का एम्प्लॉय, कंपनी के ऑफिसर या एम्प्लॉय का पार्टनर, बॉडी कॉर्पोरेट एलएलपी छोड़ के, ऐसा पर्सन जिसने कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर रखी है, जिस इंसान ने कंपनी के एक रुपए के भी शेयर खरीद रखे हैं उसको उस कंपनी का ऑडिटर नहीं बना सकते। हां, रिश्तेदार शेयर खरीद सकता है एक लाख रुपए तक का। ऐसा आदमी जो कंपनी का डेटर है पांच लाख से ज्यादा का, वो ऑडिटर नहीं बन सकता। ऐसा आदमी जिसने एक लाख रुपए की गारंटी या सिक्योरिटी दी है वो ऑडिटर नहीं बन सकता। डायरेक्टर का रिश्तेदार की मैनेजरियल पर्सन का रिश्तेदार ऑडिटर नहीं बन सकता। ऐसा आदमी जिसको फ्रॉड में जेल हो गई, जब तक जेल में है एक तो तब तक ऑडिटर नहीं बन सकता, जेल के बाहर आने के बाद भी दस साल तक का वनवास है, दस साल तक ऑडिटर नहीं बन सकते। ऐसा पर्सन जो हमारी कंपनी को सर्विसेज देता है, कौन सी वाली? 144 सेक्शन में लिखी हुई अभी आएंगी। इसका मतलब services under section 144 and audit are mutually exclusive. या तो वो सर्विसेज दे दो या ऑडिट कर लो। पर्सन हैविंग बिजनेस रिलेशनशिप, जिस इंसान का हमारी कंपनी के साथ बिजनेस रिलेशनशिप है और उसमें इन्फ्लुएंस हो रहा है, आर्म्स लेंथ प्राइस पर नहीं हो रहा, वो ऑडिटर नहीं बन सकता। और जिसकी सीलिंग लिमिट एक्सीड हो गई वो ऑडिटर नहीं बन सकता। सीलिंग लिमिट मतलब एक चार्टर्ड अकाउंटेंट एक समय में एक लिमिटेड नंबर ऑफ ऑडिट ही कर सकता है। अगर सारे ऑडिटर, सारे ऑडिट जीवन के, सारे ऑडिट देश के, सारे ऑडिट कंपनियों के एक ही चार्टर्ड अकाउंटेंट ले लेगा तो बाकियों को क्या मिलेगा? इसलिए लिमिट रखी गई है ट्वेंटी ऑडिट पर पार्टनर। मतलब एक चार्टर्ड अकाउंटेंट एक बार में बीस से ज्यादा ऑडिट नहीं कर सकता। मतलब अगर एक फर्म में चार पार्टनर हैं तो ट्वेंटी इंटू फोर अस्सी ऑडिट हो गए। लेकिन नीचे दी गई कंपनी अकाउंट नहीं होती। इसका मतलब नीचे दी गई कंपनियों के ऑडिट तो तुम अनलिमिटेड एक्सेप्ट कर लो, इन कंपनियों के अलावा अगर किसी का ऑडिट लोगे तो बीस से ज्यादा एक बार में नहीं लेना। अगर और आ रहा है तो पहले इन बीस में से एक खत्म करो, फिर अगला लो, फिर एक खत्म करो, फिर अगला लो। कौन सी कंपनियां कवर नहीं है? वन पर्सन कंपनी कितने भी ऑडिट कर लो, डॉर्मेंट कंपनी कितना भी ऑडिट कर लो, स्मॉल कंपनी कितना भी ऑडिट कर लो, प्राइवेट कंपनी जिसकी कैपिटल सौ करोड़ से नीचे है कितना भी ऑडिट कर लो। ये रही वो लिस्ट। ये वाली सर्विसेज नहीं देनी है। या तो ये सर्विसेज दे सकते हैं आप या ऑडिट कर सकते हैं। ऑडिट करेंगे तो ये सर्विस नहीं देंगे, सर्विस देंगे तो ऑडिट नहीं करेंगे। क्या? Accounts और book keeping, internal audit, financial information system का डिजाइन या implementation, actuary, investment advisory, investment banking, outsourcing of financial services, management services, any other kind. Sir आप सोचो, अगर आप ये सर्विसेज देते हो तो आप एक प्रकार से इंटरनल पर्सन हो जाओगे, और जब आप एक प्रकार से इंटरनल पर्सन हो जाओगे तो किस मुंह से आप ऑडिट करोगे? अपने ही बनाए हुए Accounts को चेक थोड़ी कर लोगे। आगे देखिए, auditor to attend AGM general meeting. Her auditor को उसके कार्यकाल में जितनी भी जनरल मीटिंग है वो अटेंड करना मैंडेटरी है। नहीं करना चाहते छुट्टी अप्लाई करिए, छुट्टी मिली तो ठीक है, नहीं तो अपनी जगह किसी दूसरे को भेजिए। जिस किसी दूसरे को भेजेंगे वो must be practising chartered accountant. ये देखो, Compulsory leave to be granted by company, अगर लीव नहीं मिली तो किसी दूसरे प्रतिनिधि को भेजिए, लेकिन वो प्रतिनिधि आपका एम्प्लॉय नहीं होना चाहिए। He must be a practising chartered accountant. अगला कॉस्ट ऑडिट, आपके जीवन की आन बान शान। कॉस्ट ऑडिट सेक्शन 148 अपना ही सेक्शन है। कॉस्ट ऑडिट देखिए हर कंपनियों में नहीं होता, ये केवल प्रेस्क्राइब्ड कैटेगरी में होता है। हमारे देश में 6 प्रकार के रेगुलेटेड सेक्टर और 33 प्रकार के नॉन रेगुलेटेड सेक्टर में ही कॉस्ट ऑडिट होता है। रेगुलेटेड सेक्टर में ओवरऑल टर्नओवर 50 करोड़ कम से कम होना चाहिए और कवर्ड प्रोडक्ट का टर्नओवर 25 करोड़ होना चाहिए। नॉन रेगुलेटेड में ओवरऑल टर्नओवर 100 करोड़ होना चाहिए और कवर्ड प्रोडक्ट का टर्नओवर 35 करोड़ होना चाहिए। कवर्ड समझते हो, इन 33 में से कोई कवर्ड, इन 6 में से कवर्ड, टोटल मतलब कवर्ड not covered सब मिलाकर। लेकिन नीचे दी गई लोगों को कॉस्ट ऑडिट कराने की जरूरत नहीं है, भले ही वो कवर्ड हो, भले ही उनका टर्नओवर क्रॉस हो जाए। क्यों भाई, ऐसा क्या माफी है इनको? क्योंकि पहली बात, या तो ये सेज एसईजेड से काम करते हैं, इनका 75% रेवेन्यू तो एक्सपोर्ट से आता है, या फिर ये बिजली बना रहे हैं सिर्फ अपने कंजम्पशन के लिए। Cost auditor comes in 180 days from commencement of financial year. Financial year शुरू होने के 180 दिन के अंदर कॉस्ट ऑडिटर का अपॉइंटमेंट हो जाना चाहिए और फाइनेंशियल ईयर खत्म होने के 180 दिन के अंदर वो अपनी रिपोर्ट दे देना चाहिए। रेजिग्नेशन, जब भी ऑडिटर का दिल करे लिखित में रिजाइन कर सकता है। वो अपना इस्तीफा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को देगा और 30 दिन के अंदर आरओसी को इन्फॉर्म करेगा, ऑडिटर इन्फॉर्म करेगा। रिमूवल के केस में क्या है, ध्यान से देखेंगे 3 स्टेप में। सबसे पहले बोर्ड रेजोल्यूशन पास होगा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग में। उसके बाद 30 दिनों के अंदर केंद्र सरकार से अप्रूवल लेना पड़ता है, सीजी अप्रूवल। आपने देखा ऑडिटर को हटाना इतना आसान नहीं है। सेंट्रल गवर्नमेंट से approval is mandatory to remove the auditor, ADT 2। और उसके 60 दिनों के अंदर आपको स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। ऑडिटर को यह हक है कि वो अपनी सफाई पेश कर सके। Auditor has right to speak to save himself. हाँ, अगर ये रिमूवल एनसीएलटी के कहने से हुआ है तो अगले 5 साल तक आप किसी और कंपनी में ऑडिटर अपॉइंट नहीं हो सकते। Fraud reporting is very important for you people in your finals. Fraud reporting बहुत कीमती है। अगर 1 करोड़ रुपए या उससे ज्यादा का फ्रॉड दिखाई देता है ऑडिटर को तो तुरंत बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को इन्फॉर्म करो 2 दिन के अंदर। उनके जवाब का इंतजार करो, 45 दिन में वो आपको जवाब देंगे और अगले 15 दिनों में आप केंद्र सरकार को रिपोर्ट दोगे एडीटी 4 में। बहुत ध्यान से समझना है कि 1 करोड़ रुपए से कम का फ्रॉड है तो फिर ये रूल अप्लाई नहीं होता, 1 करोड़ रुपए से ज्यादा का फ्रॉड होगा तभी ये रूल अप्लाई होगा। Accounts And Audit के प्रोविजन दोस्तों इस प्रकार पूरे हुए।
हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? मैं CA CMA Santosh Kumar। मैंने और मेरी टीम ने डिसाइड किया कि जो क्वालिटी एजुकेशन मैं और मेरी टीम एक पर्टिकुलर एरिया में प्रोवाइड कर रहे हैं उसको पूरे देश में क्यों न फैलाया जाए at the reasonable cost under the brand name of COC Education Private Limited. मेरे बच्चों, इस सक्सेस को हमने पाया। कॉमर्स के स्टूडेंट्स किसी भी कोर्स के हो, वो पूरे ऑल ओवर इंडिया में बैठ के हमारे कोर्सेज से बेनिफिट ले रहे हैं या ले चुके हैं। हमें जो दूसरों से अलग करता है वो है हमारा डेली डाउट सेशन। हमारा जो एकेडमिक इंस्ट्रक्टर टीम है आपके कॉन्टिन्यूस आपके ग्रोथ पे वो नज़र बनाए रखता है और आपको कॉन्टिन्यूस बेसिस पे मोटिवेट करना आपको स्टडी के लिए। मेरे बच्चों, कुछ रिव्यूज पूरे ऑल ओवर इंडिया से आए हैं, मैं चाहता हूं कि वो आपसे शेयर करूं।
This is Komal Mishra of class 11.
I am Rishabh Bhaiya, preparing for CA Foundation.
Hello, my name is Vanshika and I'm doing CA Intermediate.
Ayaz from Bihar, student of COC since class 11th and now in foundation.
I have purchased my CMA Intermediate classes from COC Education.
Hi everybody, this is Rahul. I am currently pursuing a CMA Finals.
मैंने YouTube पर पहली बार संतोष सर का क्लास देखा, उनके पढ़ाने का तरीका मुझे बहुत ही पसंद आया।
Very thankful to Santosh sir. He is really a very nice teacher.
अगर मैं संतोष सर के टीचिंग स्टाइल के बारे में बात करूँ तो आपको महसूस ही नहीं होगा कि आप वीडियो क्लासेस में बैठे हो, आप लाइव क्लासेस में बैठे हो।
Santosh sir has cleared all my doubts and he gives a very तगड़ा concept over accountancy.
Thanks to COC, my concepts are pretty clear, my doubts get clear right away, and I'm even able to score a good mark.
इसलिए मैं संतोष सर का दिल से थैंक यू सो मच कहना चाहता
आइए आप भी हमारे साथ ज्वाइन करें और सक्सेस के पाथ पे आप भी हमारे साथ अपने सपनों को पूरा करें। थैंक यू, थैंक यू बच्चों।